सबसे पहले फेस को अच्छे से क्लीन करना है, फिर टोनर, मॉइस्चराइजिंग अप्लाई करना है, उसके बाद प्राइमर लगा लेना है फेस पे। उसके बाद मैंने लिया है मेकअप स्टूडियो का कंसीलर पैलेट। तो जो भी हमारे फेस पे पिगमेंटेशंस दिखती है उसके ऊपर डार्क कलर का कंसीलर लेके पूरे फेस पे जहाँ जहाँ पिगमेंटेशन आपको लग रही है वहाँ पे उसको अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद अच्छे से उसे हमें ब्लेंड करना है। ब्लेंडर आपका डैम्प होना चाहिए। उसके बाद मैंने यहाँ ऐसे हमें चेक करना है कि कौन सा फाउंडेशन हमारे स्किन को सूट करेगा। जो फर्स्ट नंबर का था वो अच्छे से मेरे स्किन में ब्लेंड हो गया है। ये क्रीम का फाउंडेशन था, इसीलिए उसमें मैंने जो ब्लेंडिंग ऑयल है वो मैंने ऐड किया। उसके बाद अच्छे से उसको फेस पे अप्लाई कर लेना है फाउंडेशन को ब्लेंडर से। उसके बाद मैंने लाइट शेड लेके हाईलाइटिंग किया है, क्रीम हाईलाइट किया है, क्रीम हाईलाइटिंग किया है, ज़्यादा नहीं किया है, एकदम लाइट ही हाईलाइटिंग मैंने किया है, क्योंकि ये नॉर्मल मेकअप है, पार्टी मेकअप है, तो इसलिए सारी चीज़ें हम हम लोग लाइट ही रखेंगे। हाईलाइटिंग को अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैंने रिकोट का लिक्विड लिपस्टिक लिया है पिंक कलर का, वो लेके हमने डैम ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से उसको स्किन में ब्लेंड कर देना है। कहीं पे भी पैच नहीं छूटना चाहिए, ऐसे हम लोगों ने उसे ब्लेंड करना है। उसके बाद मैंने पीएससी का लूज़ पाउडर लिया है। एकदम हल्का क्वांटिटी में पाउडर लेना है पफ में, और धीरे धीरे से डैप डैप करके पूरे बेस को जो है हमने सेट कर लेना है। स्मूथ दिखना चाहिए हम लोगों का बेस। अच्छे से पाउडरिंग हमने कर लिया है। उसके बाद मैं करूँगी आईब्रोज़। उसके लिए जो पैलेट का जो सबसे लाइटर शेड है वो हमने चूज़ करना है, और कॉर्नर से, आउटर कॉर्नर से हमें आईब्रो को शेपिंग देना स्टार्ट करना है। और जो इनर कॉर्नर्स है वहाँ पे प्रोडक्ट को अप्लाई आपने नहीं करना है, सिर्फ उसको हल्के हाथ से ब्रश करना है। उसके बाद मैंने हाइलाइटर लिया, पीएसी का हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ मैं। एकदम लाइट लेना है थोड़ा थोड़ा। उसके बाद जस्ट गोल्ड का लिपस्टिक पैलेट यूज़ कर रही हूँ मैं, और ये लिपस्टिक ब्रश है। ब्रश अगर आप यूज़ करते हो तो बहुत इजी जाता है हमें लिप्स को शेप देने के लिए, तो इसलिए मैं ब्रश से लिप को आउटलाइन कर दूँगी।
उसके बाद मैंने वाइट और रेड कलर को मिक्स करके एक पिंक कलर रेडी किया है। ये आप लोग एज अ ब्लश भी यूज़ कर सकते हो और एज ए लिपस्टिक भी यूज़ कर सकते हो। ट्यूटोरियल अगर आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।